बॉलिवुड डिरेक्टर सशांग खेतान जिन्होंने हम्टी शर्मा की दुलनिया और धड़क जैसी फिल्में डारेक्ट की है उनका मानना है कि अब ट्विटर पर बहुत ज़्यादा नेगिटिविटी और हेट फैलाये जा रहा है जिसके बचा से उन्होंने अपना ट्विटर अकाउंट डिलीट कर दिया डिलीट करने से पहले उन्होंने एक ट्विट किया जिसमें उन्होंने कहा कि ये एक पाउरफुल मीडियम था जिसका अच्छा खासा इस्तेमाल हो सकता था लेकिन ऐसा नहीं हुआ साथ ही उन्होंने ये भी उम्मीद जिताए कि आगे आने वाले समय में इस प्लेटफॉर्म पर हैपिनेस जरूर आएगी सुशान सिंग राजपूत के डेट से इंडिया शौक में तो है ही साथ में the dialogue on mental health has started all over again काफी सारे सलेब्स ने mental health पे काफी कुछ कहा है और open up भी किया है इनने से एक है नव्या की actress सौमया सिट सौमया सिट ने कहा था कि उन्होंने physical abuse, emotional manipulation जैसे कई चीज़े और एक recent post में उन्होंने ये भी कहा कि वो कई बार अपनी जान लेने की कोशिश भी कर चुकी है अपने post पे उन्होंने ये लिखा है कि वो लोगों की साथ मुस्कुराती तो थी पर उनके चाने के बाद वो ये प्लान करती थी कि कैसे बापनी जिंदगे को end करें उन्होंने ये भी कहा कि वो ये कदम इसलिए नहीं उठा पाई क्योंकि वो pregnant थी वो ये ही होप करते है कि उनकी स्टोरी किसी की मदद कर बाई और उन्होंने ये भी कहा है कि जो लोग अपने जान लेते है वो बीक नहीं होते पर हम और आप जैसे ही स्ट्रॉन होते है एक कुडी सेम शाहिद माल्या का नया गाना चड्या के तूर कुछी दिन पहले रिलीज हुआ है फीचरिंग शिवन नारंग ये वर्तिका सेंग, तो सौंग ये रेसीवड थाम्स-प संफान्स The singer was talking about the same in a recent interview when he opened up about his honest opinion on remixes शाहिद को लगता है कि सिर वही लोग remixes बनाते हैं जिनमें तालेंट का नहीं नहीं होता हुआ शाहिद ने आगे ये एक्स्प्रें कि जो हमें रोटी सब्ती से मिलता है तो हमें पीजा से नहीं होता है And we know exactly what is healthy for us उन्हें लगता है कि अगो लोगो कुई उटस बनाने ही हैं तो उन गानों या फोक सॉंग्स तो रहीं करें जो बहुत कम लोगों ने सुनी हूँ Not a day has passed in this year where we haven't mooned a new loss On one hand, where the world is dealing with global pandemic, Bollywood has its own share of losses जहां हम रिशी कपूर और इर्फान खान जैसे दिक्कत सितारों के बाने का अगम बना ही रहे थे कल टीवी और फिल्म तोनों इंडस्ट्रीज में अपने पहचान बना चले सुशान सिंग राजपूर्थ हम सब को अलविदा के चले सुशान सिंग राजपूर्थ के लास्ट राइट्स पावल हंस प्रिमिटूरियम ग्राउंड में पाली वील में फिये गए सुशान सिंग राजपूर्थ अब इस दुनिया को छोगे जा चुके है उनकी देद की खबर से फिर्म इडस्ट्री शोप में है और सदमे में है ऐसे में कुछ लोग उने शोशल मीडिया पर शिदानज़ी दे रहे हैं तो वहें कुछ ऐसे भी हैं जो उनकी डेट बॉड़ी की तस्वीर शोशल मीडिया पर पोस्ट कर रहे हैं अपीनी तस्वीरों के खिलाप एक्षिल लेते हुए महाराज पुलिस की साइबर सेल ने शिताबनी जारी किया उन्होंने बताया है कि ऐसा करना आख सम्मेधन शीर है और इस तरीकी से डेट बोड़ी की तस्वीर शेयर करने वालों पर कारेवाही हो सकती है बतादे बॉलिवूड कोरिग्राफर और डारेक्टर फराग हान एक्ट्रिस मीरा चोपडा समित कई आक्टर्स ने तस्वीर ना शेयर करने की अपील की तो यह थी हमारी आज की डेली पंच में बड़ी एंटेटेनिंग खबरे और ऐसे ही बड़ी खबरों के लिए आप मारे साथ जुड़े रहिए और सबस्क्राइब करिए देशी मार्टनी को